Hello, good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई जम करते होंगे। नहीं, अभी class 12th वाले साइंस वाले बच्चे खास करके उल्टी गिनती स्टार्ट हो गया है और जिस चीज़ का आप लोग का इंतज़ार था बस वो घड़ी ख़त्म हो गया और अब हम आप लोग के सामने मॉडल सेट आ चुका है और मुझे लगा कि मॉडल सेट जैसे ही आया आज फ्री बैठे हुए थे, इसका मॉडल सेट का पूरा है ना, जितने सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, खास करके हम लोग टर्म वन की अभी बात कर रहे हैं, रात में देखते हैं, कल टर्म टू जितने सारे थ्योरी क्वेश्चन दिया गया सब क्लियर कर देंगे, ठीक है। मैं आपको इस मॉडल सेट को बताने से पहले कुछ थोड़ा सा आपको बता दूँ कि पिछले बार जब एग्ज़ाम हुआ था, आपका फाइनल एग्ज़ाम जब लिया गया था ना, पिछले बार इससे पहले जो फाइनल एग्ज़ाम लिया गया था, तो मैं आपको बता दूँ कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको मॉडल सेट से ही क्वेश्चन डाला गया था। इस उम्मीद के साथ कि इस बार भी मॉडल सेट से ही क्वेश्चन आपका रहेगा। सबसे पहले आपका फर्ज बनता है कि मॉडल सेट को अच्छे से समझ जाइए और अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल, पूरा डिटेल हम लोग क्वेश्चंस की बात करेंगे ताकि आपको पूरा हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाए, ठीक है। ये वीडियो है ना, बहुत सारे स्टूडेंट जिसको इंतजार थे, हम लोग शुरू से अंत तक देखें, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए, आपको सभी बच्चे को पता होगा कि ये class 12th का वीडियो है ना, class 12th सब्जेक्ट केमिस्ट्री के लिए है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको पता है कितने रहेंगे, तो थर्टी फाइव क्वेश्चंस आपको क्या रहेंगे, फुल मार्क्स ये पैंतीस मार्क्स का रहेगा, परीक्षा वर्ष दो हज़ार तेईस में लेगा, ये ऑब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है। सभी बच्चे को पता है, सभी बच्चे को पता है एग्जामिनेशन ईयर दो हज़ार तेईस, डेढ़ घंटे टाइम मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे जनरल इंस्ट्रक्शन दिया, आप इसको पढ़ लेंगे, है ना। हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चंस पे आते हैं बगैर क्वेश्चंस को डिले किए हुए। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चंस दिया हुआ है आपके बोर्ड के स्क्रीन पर, इसको आप देखने की कोशिश करेंगे। देखिए क्वेश्चंस बोल रहा है बीसीसी, क्वेश्चन बोल रहा है ये, यहाँ देखिए क्वेश्चंस यहाँ क्या दिया हुआ, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। द नंबर ऑफ, देखिए ये वाला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि the number of, the number of atom in body centre BCC unit cell of a monoatomic elementary substance is, means body centre में कितने पार्टिकल्स होते हैं, कितने एटम होते हैं, वो क्वेश्चन आपको पूछा जा रहा है। सभी बच्चे को पता है कि बीसीसी किसको कहते थे, है ना। तो बीसीसी का मतलब होता है, क्या होता है कि जितने सारे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल होते हैं, जितने सारे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल होते हैं, एट कॉर्नर होते हैं और एट कॉर्नर होते हैं, आठों कॉर्नर पर पार्टिकल होते हैं और एक पार्टिकल का हिस्सा, और एक क्या होता है, इसके बॉडी के सेंटर में होता है, ठीक है, इसको बीसीसी कहते हैं। तो क्वेश्चन बोल रहा है कितने स्फेयर हो सकते हैं, तो मैं आपको बता दूँ ये जो पार्टिकल आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये पार्टिकल टोटल इसका नहीं है, ये टोटल पार्टिकल इसका नहीं है, ठीक है। तो टोटल एट पार्टिकल है और आठ कॉर्नर पर है, प्लस एक बॉडी के सेंटर पर है। तो इसको अगर हम लोग काटते हैं तो कितना आएगा, one plus one equal to कितना आता है, टू। इसका टोटल बीसीसी में कितने पार्टिकल होंगे, टू होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं। चलिए, यही क्वेश्चन अगर एफसीसी बोलता तो कितना होगा, है ना। तो एफसीसी का मतलब ये होता कि छः वो फेस के सेंटर पर भी रहेंगे, है ना, छः वो फेस के सेंटर पर रहेंगे, जहाँ पे ये वाला आपका नहीं रहेगा, बॉडी सेंटर नहीं रहेगा। तो अगर एफसीसी का क्वेश्चन अगर पूछेगा तो एफसीसी अगर क्वेश्चन हम लोग पूछते हैं तो क्या बनता, तो सबसे पहले एट कॉर्नर है, है ना, एफसीसी की अगर बात करेंगे तो टोटल एट कॉर्नर है, कॉर्नर का हिस्सा एक बटे एट होता है, प्लस छः फेस है, फेस का हिस्सा कितना होता है वन बटे दो, दो तिया यहाँ से क्या होगा कट जाएगा, दो तिया छः, आठ एकम आठ, टोटल कितने होते हैं चार होते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग को बीसीसी पूछा तो इसका बॉडी सेंटर कितना होगा, दो होगा। ये आप पढ़े होंगे सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन बोल रहा है the percentage of space, the percentage of space, देखिए क्वेश्चन बोल रहा है the percentage of space occupied by sphere in cubic close packing, जिसको सीसीपी कहते हैं। तो आपको बता दूं कि सीसीपी रहे या फिर एचसीपी रहे या फिर सीसीपी रहे, है ना, क्यूबिकल क्लोज पैकिंग या हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग, तो इसका पैकिंग इफिशियंसी जो होता है वो चौहत्तर परसेंट होता है और इसका पैकिंग इफिशियंसी सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। इसके बाद होता है बीसीसी का, बीसीसी का है ना, बीसीसी का जो अड़सठ परसेंट होता है ना, और सबसे कम होता है सिंपल क्यूबिक सेल का जो होता है बावन पॉइंट चार परसेंट, ठीक है। तो सिंपल क्यूबिक सेल बोलेगा तो बावन पॉइंट चार परसेंट, बॉडी सेंटीमीटर क्यूब बोलेगा तो अड़सठ परसेंट, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग या क्यूबिकल क्लोज पैकिंग बोलेगा तो इसका कितना होगा चौहत्तर परसेंट, ठीक है, सेवेंटी सॉरी है ना चौहत्तर परसेंट है ना, सेवेंटी फोर परसेंट कितना होगा भाई, तो सेवेंटी फोर परसेंट। यही क्वेश्चंस की अगर हम बात करने की कोशिश करेंगे, यही क्वेश्चंस अगर हम बात करें बीसीसी का, ठीक है, यही क्वेश्चंस की अगर हम बात करने बीसीसी की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, अभी बताने की कोशिश किए बीसीसी का कितना होगा, तो बॉडी सेंटर में कितना होगा अड़सठ परसेंट हो जाएगा, कितना हो जाएगा अड़सठ परसेंट। और यही अगर हम बात करें सिंपल क्यूबिक सेल का तो कितना हो जाएगा बावन पॉइंट चार परसेंट, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करने की कोशिश करेंगे, तीसरा क्वेश्चन, तो तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए क्वेश्चन बोल रहा है molarity of an aqueous solution containing चालीस gram N A O H in two litre of solution, कितना मोलरिटी होगा, तो आप सभी बच्चों को पता होगा कि मोलरिटी बराबर फार्मूला होता है मोल पर लीटर। इसका फार्मूला की बात करेंगे तो मास बटे मॉलिक्यूलर मास, वॉल्यूम अगर हम लोग लीटर में लेंगे, वॉल्यूम अगर लीटर में लेंगे तो ऊपर में वन से पुट करेंगे, इसको पुट कर दीजिए। मास कितना दिया हुआ आपका, तो कितना दिया हुआ मास, तो फोर्टी ग्राम, ठीक है। देखिए डब्ल्यू बराबर कितना पुट करेंगे, ये मोलरिटी है, मास मॉलिक्यूलर मास अगर एन ए ओ एच की बात करेंगे तो सोडियम का तेईस होगा, ऑक्सीजन का सोलह और एक हाइड्रोजन का वन। टोटल मॉलिक्यूलर मास की बात करेंगे तो चालीस होगा, बटे दो लीटर दिया हो, दो से गुना कर देंगे, है ना। अब इसको काट देंगे, चालीस वन जा चालीस, इसका मतलब वन बटे टू आ गया, और वन बटे टू को हम लोग लिखते हैं जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। इसका सही आंसर क्या होगा, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो क्या होगा, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। देखिए फोर्थ में E M F of a cell with nickel and copper electrode will be, तो आप सभी बच्चे को पता होगा ई एम एफ बराबर ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन है। ई एम एफ बराबर एक फार्मूला होता है, E M F equal to बराबर होता है क्या होता है, ई कैथोड, ई क्या होता है कैथोड, है ना, माइनस क्या होता है, ई एनोड, ई क्या होता है, एनोड, ठीक है। यहाँ कैथोड का वैल्यू दिया हुआ देखिए, ये रिडक्शन का वैल्यू आपको दिया हुआ है, ये, ये कैथोड का वैल्यू होता है और ये क्या होगा, एनोड का वैल्यू होगा। अगर इसका इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज की बात करेंगे तो इस क्या होता है, कैथोड का वैल्यू ऑक्सीडेशन निकेल का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे कैथोड का वैल्यू दिया जीरो पॉइंट थ्री फोर, तो यहाँ पुट करेंगे कितना, जीरो पॉइंट थ्री फोर है ना, zero point three four, zero point three four, और यहाँ पे क्या होगा, माइनस, माइनस में इसका वैल्यू दिया कितना, जीरो पॉइंट टू फाइव है ना, इसका माइनस वैल्यू कितना दिया है, zero point two five, zero point two five. इसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो इसका वैल्यू जो आएगा कितना आएगा, zero point five nine volt आ जाएगा, ठीक है। इसका सही आंसर ए होगा। चलिए पांचवा क्वेश्चन बोल रहा है catalyst in Haber's process is, तो हबर्स प्रोसेस में जो कटलिस्ट का यूज़ करते हैं वो आयरन होता है। कैसे, क्योंकि हबर्स प्रोसेस की अगर हम बात करें तो हबर्स प्रोसेस में क्या होता है, तो हबर्स प्रोसेस में आप पढ़े होंगे कि नाइट्रोजन और जब हम लोग हाइड्रोजन को मिलाते हैं, ठीक है, तो यहाँ से क्या बनता है, अमोनिया बनता है। क्या बनता है भाई, अमोनिया बनता है। यहाँ पे जो कटलिस्ट लेते हैं वो आयरन लेते हैं, है ना, और प्रोमोटर एमओ लेते हैं। तो क्वेश्चन बोल रहा है हबर्स प्रोसेस में कटलिस्ट किसका यूज़ कर रहे हैं, तो आयरन। इसका सही आंसर क्या होगा, आयरन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें सिक्स नंबर क्वेश्चन, तो सिक्स नंबर क्वेश्चन ये बोल रहा है कि which of the following ore of iron, iron का कौन सा ओर है, तो ये मेटलर्जी का क्वेश्चन है। तो मैं आपको बता दूं कि आयरन का जो ओर होता है वो क्या होता है, हेमाटाइट, ध्यान रखना। ये कैसेट्राइट जो किसका ओर होता है, तो ये टीन का ओर होता है, किसका, टीन का, ध्यान रखना। डोलोमाइट किसका होता है, तो मैग्नीशियम का, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। बॉक्साइट किसका होता है, अल्युमिनियम का होता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, बहुत फेमस है चारों, ठीक है। अल्युमिनियम का बॉक्साइट, डोलोमाइट मतलब मैग्नीशियम, कैलेस्ट्राइट मतलब टीन जिसको एस एन कहते हैं, और हेमाटाइट किसका होता है, लोहे का होता है, ठीक है, मतलब इस ओर से लोहे को निकाला जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि the role of catalyst to change, तो कटलिस्ट का काम होता है भाई एक्टिवेशन एनर्जी को चेंज कर देना, या तो एक्टिवेशन एनर्जी बढ़ाता है या तो फिर क्या करता है, कम करता है, उसको हम लोग कटलिस्ट कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, एट नंबर क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए इधर क्वेश्चन बोल रहा है which of the following is independent of temperature. Question ये बोल रहा है कि कौन टेम्परेचर पर निर्भर नहीं करता, कौन इंडिपेंडेंट होता है। जिसमें से पहला बताया मोलारिटी, तो अगर हम लोग मोलारिटी की बात करें, अगर हम लोग मोलारिटी की बात करें या मोलालिटी की बात करें, नॉर्मलिटी की बात करें, फॉर्मेलिटी की बात, तो यहाँ क्वेश्चन बोल रहा है कौन टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर। तो मोलारिटी का जो फॉर्मूला होता है ना भाई, वो होता है mole, mole per litre, mole per litre है ना, मोल पर लीटर। देखिए ये जहाँ पे भी लीटर आ जाएगा, इसको अगर हीट देंगे तो वो वेपर हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है, ये टेम्परेचर घटने बढ़ने इस पर फर्क पड़ जाएगा, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। मोलालिटी का यूनिट होता है मोल, मोल पर केजी, मोल पर केजी, है ना, मतलब केजी आ गया किलोग्राम, मतलब इसको हीट करेंगे तो ये वेट पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आदमी है पचास किलोग्राम का है तो टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो थोड़ी ना बढ़ जाएगा भाई वेट, या टेम्परेचर कम कर देंगे तो टेम्परेचर घटाने बढ़ाने इसके मास पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नॉर्मलिटी का फार्मूला होता है ग्राम इक्विवेलेंट वेट पर लीटर, तो यहाँ पे भी लीटर है, यहाँ पे भी लीटर है, यहाँ भी लीटर आएगा, ठीक है। इसमें सिर्फ किलोग्राम आ रहा है, मतलब मास टेम्परेचर बढ़ाने से इसका क्या होगा, मोलालिटी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये इंडिपेंडेंट है, बाकी सब डिपेंडेंट है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था हम लोग का एट नंबर क्वेश्चन। पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। नाइन नंबर में क्वेश्चन बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है the molar conductivity of electrolyte increases. Question बोल रहा है कि मोलर कंडक्टिविटी कब बढ़ता है। तो मान लेते हैं कोई इलेक्ट्रोलाइट्स है, तो अगर ये कोई इलेक्ट्रोलाइट्स है यहाँ पे, तो इलेक्ट्रोलाइट को अगर हम लोग क्या करते हैं, पानी मिलाते हैं, इसको डाइल्यूशन करते हैं, तो क्या करेगा, इसका कंडक्टिविटी बढ़ जाता है। डाइल्यूशन करने से क्या होता है, इसका कंसंट्रेशन कम हो जाता है। तो जब डाइल्यूशन करते हैं, मतलब डाइल्यूशन करते हैं, पानी इसमें मिलाते हैं, तो इसका मोलर कंडक्टिविटी बढ़ जाता है, ठीक है। सही आंसर वन होगा। क्वेश्चन बोल रहा है what is the covalency of nitrogen, N two O five में कोवैलेंसी कितना होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है डियर्स। देखिए तो इसका एन टू ओ फाइव का स्ट्रक्चर की अगर हम बात करेंगे तो एन हो गया है ना, एन टू ओ फाइव के स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो यहाँ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हो जाएगा, यहाँ ऑक्सीजन हो जाएगा, फिर यहाँ नाइट्रोजन हो जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हो जाएगा, एक ऑक्सीजन ऊपर जुड़ जाएगा, एक ऑक्सीजन ऊपर में जुड़ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है कोवैलेंसी का मतलब होता है कि कितना कोवैलेंट बॉन्ड बना हुआ है, उसको कोवैलेंसी कहते हैं। अब बताइए कितना कोवैलेंट बॉन्ड बना, हम लोग को काउंट करना है। देखिए यहाँ पे दो नाइट्रोजन इधर से दो बॉन्ड बना लिया, एक इधर से तीन बॉन्ड और एक इधर से चार बॉन्ड, तो नाइट्रोजन का जो कोवैलेंसी होगा इसका सही आंसर कितना होगा, चार होगा, ठीक है। यही क्वेश्चन अगर बोल दे एन टू ओ फाइव में नाइट्रोजन का वैलेंसी कितना है, सॉरी इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट की अगर हम बात करें, है ना, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें एन टू ओ फाइव का, तो सिंपल है, एक नाइट्रोजन को हम लोग एक्स मान लेंगे, दो नाइट्रोजन का टू एक्स हो जाएगा, एक ऑक्सीजन का माइनस दो होता है, पाँच ऑक्सीजन पर माइनस दस होता है, इक्वल टू जीरो हो जाएगा, तो टू एक्स बराबर दस, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा पाँच। तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट फाइव है, लेकिन कोवैलेंसी इसका कितना होगा फोर, तो सही आंसर इसका क्या होगा D, D is correct answer, D is correct answer. इसका सही आंसर क्या होगा कोवैलेंसी, तो डी इज करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन में हम लोग क्या पूछ रहे हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है ग्यारह में भी। Question number which of the following will form coloured compound, मतलब कौन कलर शो करेगा, कौन सा कंपाउंड कलर शो करेगा। तो मैं आपको बता दूँ कलर्ड कंपाउंड वही शो करता है जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेगा, और कलरलेस कंपाउंड वही शो करेगा जिसके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं बचेगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं बचेगा, देखिए इसका यहाँ पे इसके पास, चूंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लोग करते हैं तो फोर एस टू कितना आ जाएगा, तीस है ना, तीस में four S zero three D ten आ जाएगा। तो ये कलर क्या होगा, कलरलेस कंपाउंड होगा, कलरलेस कंपाउंड। मैग्नीज की अगर बात करें तो पच्चीस होता है, तो मैग्नीज की अगर हम बात करें पच्चीस होता है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन करेंगे तो आर्गन, आर्गन हो गया फोर एस टू बीस हो गया, बीस और थ्री डी कितना हो गया फाइव, पच्चीस हो गया, ठीक है। टू प्लस की बात करेंगे तो ये ये खत्म हो जाएगा, four S zero three D five आ जाएगा। अब देखिए तो डी में पाँच इलेक्ट्रॉन हम लोग का फ्री इलेक्ट्रॉन बच गया, डी में टोटल कितना इलेक्ट्रॉन बच गया, देखिए फाइव इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बच गया, देखिए यहाँ पे है ना, डी में टोटल हम लोग के पास फाइव इलेक्ट्रॉन बच गया। देखिए यहाँ पे देखिए डी में फाइव इलेक्ट्रॉन हम लोग का बच गया। देखिए टोटल अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने बच गए, तो यहाँ पे वन, यहाँ टू, यहाँ थ्री, यहाँ फोर, यहाँ फाइव अनपेड इलेक्ट्रॉन बच गया। इसका मतलब ये क्या होगा, कलर होगा। जिसमें देखेंगे अनपेड इलेक्ट्रॉन वो कलर है, जिसमें पेयर इलेक्ट्रॉन वो क्या होगा, कलरलेस होगा। तो कलर कौन होगा, जिसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन होगा। अनपेड इलेक्ट्रॉन किसमें है, तो यहाँ अगर हम बात करेंगे तो इसके पास कलर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, है ना, अनपेड इलेक्ट्रॉन, इसलिए मतलब ये कलर कंपाउंड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the spin only magnetic moment निकालने बोल रहा है, जिसका एटॉमिक नंबर सत्ताईस है, सत्ताईस में फिर टू प्लस किया हुआ है, तो सत्ताईस में अगर दो इलेक्ट्रॉन लॉस कर देंगे तो पच्चीस आ जाएगा। तो जैसे मान लेते हैं सत्ताईस अगर रहता हम लोग का एटॉमिक नंबर सत्ताईस, जिसका एटॉमिक नंबर सत्ताईस होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉम्बिनेशन लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, आर्गन, है ना, आर्गन को अठारह कहते हैं, फोर एस टू बीस हो गया, और थ्री डी कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ये टू प्लस कह दिया है, जेड एन प्लस टू प्लस, तो यहाँ ये तो जीरो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, four S zero three D seven. अब थ्री डी सेवन, डी में कितने इलेक्ट्रॉन आ गए, सेवन, डी में सेवन इलेक्ट्रॉन, तो one two three four five six, यहाँ पे कितना हो गया, सॉरी सिक्स तो नहीं होगा ना, फाइव इलेक्ट्रॉन होता ना इसमें, डी में फाइव इलेक्ट्रॉन होगा। तो डी के अगर हम फाइव इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए इसको मिटा ही देते हैं, ठीक है, इसको मिटा देते हैं। देखो डी में टोटल कितने और ऑर्बिटल होते हैं, तो फाइव ऑर्बिटल होते हैं, तो फाइव ऑर्बिटल हम लिखेंगे, देखिए इस तरह से वन टू थ्री फोर, देखो one two three four five, यहाँ सिक्स, यहाँ पे सेवन, ये पेयर हो गया, तीन अनपेड इलेक्ट्रॉन बच गया, तो तीन अनपेड इलेक्ट्रॉन लग बच गया। इसका मैग्नेटिक मोमेंट कैसे निकालते हैं तो आपको पता होगा, मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का एक फार्मूला होता है, क्या होता है, तो म्यू कहते हैं, म्यू को कहते हैं मैग्नेटिक मोमेंट। इसका फार्मूला होता है under root N into N plus two B M, है ना, बी एम, बी एम का मतलब है बोर्स मैग्नेटॉन यूनिट होता है, जहाँ एन बराबर अनपेड इलेक्ट्रॉन, अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना बच गया थ्री, तो थ्री इंटू थ्री प्लस कितना टू इंटू बी एम, तो तीन दो पाँच दिया पंद्रह, आगे अंडर रूट कितना पंद्रह, अंडर रूट पंद्रह को हम लोग लिख सकते हैं कितना, इसका रूट निकालेंगे तो आ जाएगा थ्री पॉइंट एट सेवन के बराबर, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, बी होगा। चलिए नेक्स्ट <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन और आसान क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है आइडेंटिफाई द ऑक्सीडेस, है ना, ऑक्सा एसिड इन Which phosphorus exist plus five oxidation state. Question बोल रहा है किसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने का तरीका ये होता है कि फास्फोरस निकालने बोल रहा है तो फास्फोरस को एक्स मान लीजिए, तो फास्फोरस का एक्स है, एक हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट वन होता है, तीन के लिए तीन होगा, तीन प्लस कितना होगा एक्स, एक ऑक्सीजन का माइनस दो होता है, तीन ऑक्सीजन का माइनस छः इक्वल टू जीरो होगा, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालेंगे थ्री आ जाएगा। तो क्वेश्चन बोल रहा है फाइव किसमें है, तो ये तो नहीं हो सकता है ना। चलिए दूसरा बात करेंगे H three P O two में, तो तीन हाइड्रोजन के लिए तीन, एक फास्फोरस का निकालने बोल रहे थे एक्स, तीन प्लस एक्स, एक ऑक्सीजन का कितना होगा माइनस दो, दो के लिए माइनस चार इक्वल टू जीरो, तो यहाँ एक्स बराबर वन आ गया, तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो तीसरा की अगर हम बात करें, देखिए तो तीसरा अगर हम बात करें H three P O four का, तो देखो इसका सही आंसर क्या होगा, तो इसका अगर हम बात करें तो फास्फोरस का कितना हो जाएगा एक्स, एक हाइड्रोजन का वन, तीन हाइड्रोजन का तीन प्लस एक्स, एक ऑक्सीजन का माइनस दो, चार ऑक्सीजन का माइनस आठ इक्वल टू जीरो, तो एक्स बराबर कितना आ गया यहाँ से पाँच आ गया, तो इसका सही आंसर क्या होगा, सी होगा, ठीक है, यहाँ ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फोर्टीन सबसे आसान क्वेश्चन देखिए डियर, क्वेश्चन बोल रहा है the process of heating the ore in the excess supply of air below its melting point क्या होगा। तो ये सबसे पहले बता दें, ये क्वेश्चन आपका जो है ना वो मेटलर्जी का क्वेश्चन है, मेटलर्जी का है ना, general principle of isolation of element का, तो यहाँ का क्वेश्चन है आपका। तो ये कैसे बनेगा क्वेश्चन, तो क्वेश्चन सिंपल सी बात डेफिनेशन से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया, इसमें कोई दिक्कत आपका नहीं है। डेफिनेशन अगर आपको आता है तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कहा यह जाता है कि रोस्टिंग क्या होता है, तो रोस्टिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें कोई भी सल्फाइड ओर को, कोई भी सल्फाइड ओर को हम लोग ऑक्साइड ओर में कन्वर्ट करते हैं। जैसे मान लेते हैं हम लोग के पास एक सल्फाइड है Z N S, Z N S ना, इसको ऑक्सीजन के साथ हीट करिए, ऑक्सीजन के साथ हीट करिए, है ना, बिलो इट्स मेल्टिंग पॉइंट में हाई हीट करिए। हीट करने के बाद जिंक सल्फाइड में क्या होगा, जिंक इसका और इसका ऑक्सीजन मिल करके बन जाएगा जिंक ऑक्साइड। क्या बन जाएगा, zinc oxide plus sulphur dioxide, यहाँ से क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ देखिए तो ये सल्फाइड और को हम लोग ऑक्साइड और में कन्वर्ट कर रहे हैं, ऑक्सीजन का यूज कर रहे हैं, है ना, और इस टाइप को प्रोसेस को हम लोग कहते हैं रोस्टिंग। तो क्वेश्चन बोल रहा था process heating ore in excess of supply of air below its melting point क्या कहलाता है, इसको कहते हैं रोस्टिंग, ठीक है। और जिसमें रख के गर्म करते हैं इसको कहते हैं रिवर्बरेटरी फर्नेस होता है, उसमें रख करके इसको क्या करते हैं, हीट करते हैं। चलिए इसका सही आंसर क्या होगा, रोस्टिंग। क्या होगा, रोस्टिंग। चलिए बहुत आसान आसान क्वेश्चन दिया हुआ है, है ना, चैप्टर अगर आप पढ़ें तो सब क्वेश्चन बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है which of the following ligand form chelate. Chelate किसको कहते हैं, तो वैसा लिगेंड होता है जो सेंट्रल मेटल, जैसे ये सेंट्रल मेटल एटम है, तो अगर मान लेते हैं ये लिगेंड है, तो लिगेंड एक ऐसा लिगेंड जो सेंट्रल मेटल एटम के साथ एक से अधिक तरीका से क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को वो डोनेट कर सकता है, एक से अधिक एटम।
उसको कहते हैं क्या, चिलेटिंग लिगेंड। जैसे मान लेते हैं ई एन आप पढ़े होंगे, इथाइलिन डायमीन। इथाइलिन डायमीन का फॉर्मूला क्या होता है, एन एच टू, यहाँ पे क्या होता है सी एच टू, यहाँ पे सी एच टू और यहाँ पे एन एच टू। तो यहाँ देखिए एक नाइट्रोजन अपना क्या करता है, lone pair of electron donate करेगा सेंट्रल मेटल एटम को, और यहाँ पे अपना एक लोन पेयर डोनेट करेगा, मतलब दोनों साइड से जुड़ जा रहा है। तो ये इथाइलिन डायमीन को हम लोग कहते हैं चिलेटिंग लिगेंड। या इसी टाइप का एक और होता है, देखो सी ओ ओ माइनस है ना, या सी ओ ओ माइनस, इसको कहते हैं ऑक्सलेट आयन। तो ऑक्सलेट आयन भी दो तरीका से लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है, ठीक है। तो इसका नाम होता है क्या, ऑक्सलेट। सही आंसर, सही क्या होगा, बी इज करेक्ट आंसर, इसका बी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ सिक्सटीन, सिक्सटीन में क्या दिया हुआ है देखिए, क्वेश्चन बोला the number of halide ion in P T N H three है ना, P T N H three, इसमें क्वेश्चन बोल रहा है कि इसमें नंबर ऑफ हैलाइड आयन कितने हैं। तो हैलाइड आयन की अगर हम बात करें तो कितने हैं, इसको अगर आप हीट करेंगे ना तो ये हीट जैसे ही करेंगे इस मॉलिक्यूल को तो ये दो पार्ट में टूट जाएगा। क्या टूट, टूट जाएगा दो पार्ट में, थोड़ा सा समझिए। देखिए यहाँ पे ये मॉलिक्यूल टूट जाएगा यहाँ पे, और यहाँ सी एल पर माइनस हो जाएगा और इधर टोटल पर क्या होगा, प्लस हो जाएगा। तो मतलब एक हैलाइड पर टूट रहा है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, वन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ क्या, देखिए क्वेश्चन बोल रहा है ये दिया हुआ दो मॉलिक्यूल ऑफ अल्काइल हैलाइड दिया हुआ सोडियम के साथ in the presence of dry था तो अल्केन बन रहा है, क्या बनेगा, कौन सा रिएक्शन, बहुत आसान रिएक्शन, बार बार ही पढ़े होंगे, इसको कहते हैं हम लोग उर्ज रिएक्शन। क्या होता है, उर्ज रिएक्शन। अब पढ़े होंगे उर्ज रिएक्शन क्या होता है, उर्ज फिटिग रिएक्शन क्या होता है, फिटिग रिएक्शन क्या होता है ना, और फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट और आसान रिएक्शन है। क्या होता है थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग रफली में यहाँ पे, है ना। उर्ज रिएक्शन क्या होता है थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। आर एक्स लेते हैं एक मॉलिक्यूल और आर एक्स लेते हैं, इसको हम लोग दो एटम ऑफ सोडियम के साथ रिएक्शन करवाते हैं in the presence of dry ether, ठीक है। तो टू एन एक्स यहाँ से बाहर निकल जाता है और बन जाता है आर और आर। इस टाइप के अल्केन जो बनता है इसको कहते हैं हम लोग उर्ज रिएक्शन, है ना, उर्ज रिएक्शन। लेकिन उर्ज फिटिग रिएक्शन में हम लोग क्या लेते हैं, तो उर्ज फिटिंग रिएक्शन में हम लोग ये अल्काइल हैलाइड दोनों सेम ले रहे थे, है ना, लेकिन उर्ज फिटिंग रिएक्शन में एक अल्काइल हैलाइड लेंगे और एक अराइल हैलाइड लेंगे, ठीक है। एक अल्काइल हैलाइड लेंगे जैसे आर एक्स ले लेंगे, तो दूसरा ले लेंगे A R X aromatic compound जैसे बेंजीन वगैरह, और इसको सोडियम के साथ रिएक्शन करवाएंगे in the presence of dry ether, तो टू एन एक्स बाहर निकल जाएगा और यहाँ पे बेंजीन जो ग्रुप जो रहेगा इसी पर हम लोग का एक अल्काइल ग्रुप जुड़ जाएगा। तो इस टाइप का जो रिएक्शन होता है उसको, है ना, उर्ज फिटिग रिएक्शन कहते हैं। और फिटिग रिएक्शन में क्या होता है, फिटिग रिएक्शन में क्या होता है, दोनों मॉलिक्यूल हम लोग बेंजीन ग्रुप लेते हैं ना, दोनों मॉलिक्यूल जैसे बेंजीन ग्रुप अराइल ग्रुप लेते हैं हम लोग, और इसको रिएक्शन करवाते हैं हम लोग टू एन ए के साथ in the presence of dry ether, two N A in the presence of dry ether, तो एन ए सी एल बाहर निकल जाएगा और ये दोनों बेंजीन आपस में क्या होता है, जुड़ जाता है। और इस टाइप के रिएक्शन को हम लोग कहते हैं क्या, फिटिग रिएक्शन, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग का दोनों मॉलिक्यूल देखिए अल्काइल हैलाइड है, दोनों मॉलिक्यूल हम लोग का अल्काइल हैलाइड है, इसलिए इसको हम लोग कौन सा रिएक्शन कहेंगे, उर्ज रिएक्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ, आसान क्वेश्चन दिया हुआ, देखिए एटीन नंबर, हेलो एल्केन दिया हुआ है, हेलो एल्केन हेलो का चैप्टर अल्कोहलिक के ओएच दिया था, अल्कोहलिक के ओएच के साथ जैसे रिएक्शन करवाएंगे तो क्या होगा, ये फंक्शनल ग्रुप ये टूटेगा के पर प्लस और ओ एच पर माइनस, ये फंक्शनल ग्रुप बी आर पर माइनस, ठीक है। तो यहाँ से के पर प्लस है ना, क्या बाहर निकल जाएगा, यहाँ पर क्या होगा के पर प्लस है ना, और ये बी आर पर माइनस, के बी आर बाहर निकल जाएगा, ओ एच और यहाँ से एच, यहाँ से एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। हम लोग यहाँ क्या देखेंगे, अल्कीन बन जाएगा, C H two double one C H two, मतलब इथीन इसका प्रोडक्ट बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कितना आसान आसान क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये सब आसान क्वेश्चन, इतना आसान क्वेश्चन पूछना चाहिए। क्वेश्चन बोल रहा है butane two ol is a, butane two ol कौन डिग्री अल्कोहल है, इसे एक दो तीन चार, ब्यूटेन टू ऑल कितना डिग्री अल्कोहल है, तो दो डिग्री अल्कोहल है भाई। ये अल्कोहल जिस कार्बन से जुड़ा है वो दो अलग अलग कार्बन से जुड़ा है, इसको दो डिग्री अल्कोहल कहते हैं। तो butane two ol is an example of two degree alcohol होगा, ठीक है। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि इथाइल अल्कोहल हम लोग लेंगे और इथाइल अल्कोहल को कंसंट्रेटेड एसिड के साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या बनेगा। सिंपल सी बात, ये इथीन बनता है, आपको पता होगा, डिहाइड्रेशन रिएक्शन हो जाता है, इसका सही आंसर क्या होगा, इथीन होगा। कैसे बनेगा तो आपको पता है C H three C H two O H, इसी को कहते हैं ethyl alcohol, C two H five O H. इसको रिएक्शन करवा दीजिए H two S O four के साथ, तो क्या होगा, इसका फंक्शनल ग्रुप ओ एच और इसके बगल में जो ये फंक्शन अल्फा है, ये बीटा से एक हाइड्रोजन हटेगा, तो यहाँ से एक हाइड्रोजन हटेगा तो सी एच टू और एच बन जाएगा, तो इसका एच और ये O H, H two O बाहर निकल जाएगा और ये एक बॉन्ड यहाँ बन जाएगा, तो बन जाएगा C H two double bond क्या, सी एच टू, मतलब इथीन बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि वाटर बाहर निकल रहा है और इसीलिए इसको कहते हैं डिहाइड्रेशन रिएक्शन, ठीक, सब पढ़े होंगे ये सब चीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस नंबर क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन दिया हुआ, देखिए ये रिड्यूसिंग एजेंट है लिथियम अल्यूमिनियम हाइड्राइड, और जब भी एल्डिहाइड और कीटोन में लगता है तो क्या करता है, अल्कोहल बना देता है। दो कार्बन का एल्डिहाइड था, दो कार्बन का अल्कोहल बना देगा, ये वाला, इसका सही आंसर क्या होगा, वन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है which of the following is not a method for refining of metal, मतलब मेटल को रिफाइनिंग करने का कौन मेथड नहीं है, इसका सही आंसर होगा स्मेल्टिंग, है ना, स्मेल्टिंग, इलेक्ट्रोकेम, ये मेटलर्जी चैप्टर का ये टॉपिक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है ना। क्वेश्चन बोल रहा है radioactive disintegration is an example of chemical kinetics, chemical kinetics का ये क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन बोला रेडियो एक्टिव डीके जो होता है, रेडियो एक्टिव डीके जो होता है वो किस टाइप के रिएक्शन होता है, किस टाइप होता है। रेडियो एक्टिव डीके जो होता है हमेशा ध्यान रखना फर्स्ट डिग्री या फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे हम लोग, बात करते हैं आगे which one of the following is a diamagnetic in nature, कौन डायमैग्नेटिक है। तो मैं आपको बता दूं कि डायमैग्नेटिक वही होता है जिसके पास पूरा फुल्ली पेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहता है, मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता। और पारामैग्नेटिक का मतलब होता है जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद होता है। अब सबका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए, जिसमें पारामैग्नेटिक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा वो पारामैग्नेटिक, और इसमें फुलफिल ऑर्बिटल होगा डायमैग्नेटिक। तो जिंक टू प्लस जो होता है हमेशा क्या होगा, डायमैग्नेटिक, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन करेंगे तो लास्ट में फोर एस जीरो आ जाएगा, थ्री डी कितना हो जाएगा, टेन आ जाएगा, और टेन पूरा फुलफिल रहता है, ठीक है। इसका सही आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है, देखिए कितना बच्चा क्लास क्वेश्चन पूछा हुआ भाई।
बच्चा क्लास क्वेश्चन पूछा हुआ देखिए ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट किसको कहते हैं? तो आप पढ़े होंगे ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट, सबसे पहला डी ब्लॉक जब पढ़े होंगे तो डी ब्लॉक एलिमेंट को ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट कहते हैं, एफ ब्लॉक एलिमेंट को इनर ट्रांजिशन कहते हैं, एस और पी एलिमेंट को हम लोग कहते हैं ना रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट कहते हैं, पी ब्लॉक एलिमेंट है ना, एस ब्लॉक को अल्कली या अल्कलाइन मेटल कहते हैं, ठीक है। तो ये सब सब पढ़े होंगे, तो इसका सही आंसर होगा डी सी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, जब है ना ये इथाइल आयोडाइड को के सी एन के साथ रिएक्शन करेंगे तो के सी एल बाहर निकल जाएगा, नाइट्राइल बन जाएगा, C H three C H two C N बन जाएगा, सॉरी ये नहीं ये बन जाएगा C H three C H two C N, B is correct answer, ठीक है। चलिए सत्ताईस का क्वेश्चन दिया हुआ है, hydration of propene in the presence of dilute H two S O four, alcohol phenol ether का क्वेश्चन ये पढ़े होंगे सबसे है ना, मतलब कि अल्कीन हम लोग लेते हैं सी एच थ्री, देखिए सी एच थ्री कहाँ नहीं चल रहे भाई, देखिए क्वेश्चंस यहाँ पे देखिए किस तरह से बनेगा। सो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे अल्कीन लेते हैं, अल्कीन का मतलब सी एच थ्री है ना, और C H double bond C H two, इसको रिएक्शन करवा दो एच टू ओ के साथ एसिड के प्रेजेंस में, तो एच टू ओ टूटेगा एच पर प्लस और ओ एच पर क्या माइनस, ये नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पर अटैक करेगा जहाँ नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम कम है, और डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ रूल, और बनेगा सी एच थ्री सी एच और इस पर क्या हो जाएगा ओ एच, और यहाँ क्या बन जाएगा सी एच थ्री, मतलब प्रोपेन टू ऑल इसका सही आंसर होगा। तो प्रोपेन टू ऑल कौन है, तो B is correct answer, B is correct answer, B इसका सही आंसर होगा प्रोपेन टू ऑल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, तो मैं आपको बता दें आप पढ़े होंगे दो रिएक्शन, एक पढ़े होंगे अल्डोल कंडेंसेशन और एक रिएक्शन पढ़े होंगे कानिजारो रिएक्शन। तो कानिजारो रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन होता है, कानिजारो रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें क्या होता है अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता और उसको कंसंट्रेटेड एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन कराएंगे तो एक मॉलिक्यूल का हो जाता है ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन और दूसरे मॉलिक्यूल का हो जाता है क्या रिडक्शन। यहाँ सी सिक्स एच फाइव होगा, गलत लिखा हुआ है ना, C six H five C H O, तो एक का हो जाता है ऑक्सीडेशन और ऑक्सीडाइज हो जाता है, दूसरे का रिडक्शन और अल्कोहल बना लेता है, और इस टाइप के रिएक्शन का नाम होता है कानिजारो रिएक्शन, ठीक है। आपको एक होमवर्क दे रहे हैं, आप बताएंगे कि अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन में अल्फा हाइड्रोजन होता है या नहीं होता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगर बात करने की कोशिश करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे उनतीस number question, hybridization of nitrogen atom in C H three N H two, C H three N H two में नाइट्रोजन एटम का हाइब्रिडाइजेशन कितना होगा। तो क्वेश्चन अगर बात करें सी एच थ्री यहाँ एन एच और यहाँ पे एच, नाइट्रोजन के पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है तो दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसका बच गया है, ठीक है, दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन बच गया। तो देखिए कितना बॉन्ड बना लिया नाइट्रोजन, तीन बॉन्ड बनाया और एक लोन पेयर बच गया, ठीक है। तो तीन बॉन्ड पेयर, तीन बॉन्ड पेयर प्लस क्या है इसके पास एक लोन पेयर, टोटल हो गया चार, और चार का हाइब्रिडाइजेशन कितना होता है एस पी थ्री। इसका सही आंसर क्या होगा, सी इज करेक्ट आंसर। चलिए next question thirty number question बोल रहा है कि जब भी एसिड अमाइड में भी कन्वर्टेड इनटू एमीन, जब एसिड अमाइड लेते हैं और इसको अगर हम लोग को एमीन में कन्वर्ट करना रहता है तो किस टाइप का ये रिएक्शन होता है। तो एसिड अमाइड को अगर हम लोग एमीन कन्वर्ट करते हैं तो इसके लिए एक स्पेशल रिएक्शन होता है जिसको कहते हैं Hofmann bromide reaction, Hofmann bromide reactions, ठीक है। इसका सही आंसर क्या होगा, हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन। कैसे होता है हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन बाबू, तो सभी बच्चों को आपको पता होगा, है ना, कि जब भी हम लोग एसिड अमाइड लेते हैं, देखिए इसका आंसर कैसे बनेगा। देखो एसिड अमाइड का फॉर्मूला होता है R C O N H two, ठीक है, एसिड अमाइड। इसको रिएक्शन हम लोग करने किसके साथ जा रहे हैं, तो B R two plus N A O H. किसके साथ रिएक्शन कराएंगे, तो B R two plus N A O H. तो यहाँ से क्या बाहर निकल जाएगा, देखिए तो क्या बाहर निकल जाएगा, ये सी एन ए दो मॉलिक्यूल लेंगे तो N A two C O three यहाँ से बाहर निकल जाएगा और ये बी आर, ये एन एच टू जुड़ जाएगा, क्या बन जाएगा, R N H two, amine जुड़ जाएगा, plus N A B R बाहर निकल जाएगा। कहने का मतलब एमीन बन जाएगा, एसिड अमाइड डाइट वो एमीन बन जा रहा है। इस टाइप के रिएक्शन का जो नाम होता है उसको कहते हैं हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शंस, ठीक है। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the gas evolve on methyl amine, समझ आ रहा है, the gas evolve, the gas evolve in कहाँ बोल रहा है, the gas evolve when methyl amine react with nitrous acid. तो नाइट्रस एसिड में जब इसको हम लोग रिएक्शन करवाते हैं तो क्या बनता है, कौन सा गैस निकलता है, तो इसका सही आंसर होगा नाइट्रोजन। इसका सही आंसर क्या होगा, नाइट्रोजन। कैसे बनेगा थोड़ा सा देखिए, कैसे बनेगा थोड़ा समझिए। जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर हम बात करें तो मिथाइल एमीन का फॉर्मूला क्या होता है, C H three N H two, और इसको रिएक्शन करवा दो नाइट्रस एसिड। नाइट्रस एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, तो एच एन ओ टू, क्या होता है भाई, एच एन ओ टू। तो यहाँ पे लिखेंगे एन ओ, यहाँ पे O H, H N O two. जैसे रिएक्शन करवाएंगे तो एच टू ओ यहाँ से बाहर निकल जाएगा और ये एन और ये एन, एन टू बाहर निकल जाएगा और ये ओ एच ग्रुप इसके साथ जुड़ जाएगा और C H three O H बन जाएगा, C H three O H बन जाएगा। यहाँ से एन टू बाहर निकल गया, है ना, एन टू बाहर निकल गया और एच टू ओ भी बाहर निकल गया। तो ये जो गैस निकल रहा है वो एन टू, इसका मतलब सही आंसर इसका जो होगा वो क्या होगा, तो एन टू होगा, है ना, नाइट्रोजन गैस। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, what are the hydrolysis product of sucrose. चीनी का हाइड्रोलाइसिस प्रोडक्ट क्या होता है, तो आपको पता है चीनी का फॉर्मूला होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। इसको पानी के साथ घोलेंगे हम लोग, वाटर के साथ, तो यहाँ दो प्रोडक्ट बनता है, एक ग्लूकोज बनता है जिसका formula C six H twelve O six होता है, और दूसरा फ्रुक्टोज बनता है, इसका भी फॉर्मूला यही होता है C six H twelve O six, सिर्फ स्ट्रक्चर अलग होता है ना, दोनों आपस में क्या होता है, आइसोमर्स होता है। इसका सही आंसर होगा है ना ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज। तो सही आंसर क्या है, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज। इसका सही answer A is correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है carbohydrate are stored in human body. Human body में जो कार्बोहाइड्रेट किस फॉर्म में स्टोर्ड होता है, तो ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर्ड होता है, ध्यान रखना, ठीक है। Second last question, a drug which is effective in curing malaria. Malaria को ठीक कौन करता है, पाराक्वीन, प्राइमाक्वीन, है ना, तो ये सब करता है। जैसे क्वीन जहाँ पे लगा रहेगा ध्यान रखना, वो मलेरिया को क्या करता है, ठीक करने वाला दवा होता है, ठीक है, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ का। और सबसे आखिरी और अंतिम क्वेश्चन दिया हुआ बेकेलाइट, बेकेलाइट, लाइट। बेकेलाइट जो होता है वो किसका एग्जाम्पल होता है? क्या इलास्टोमर? गलत। फाइबर? गलत। थर्मोप्लास्टिक? गलत। इसका सही आंसर क्या होगा? तो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक है। बेकेलाइट क्या होता है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का मतलब वैसे प्लास्टिक जिसको हीट करेंगे तो सॉफ्ट तो नहीं होगा, बहुत ज़्यादा हीट करेंगे तो परमानेंट चेंज हो जाएगा, और इसी को कहते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक है। और इस टाइप के जो ये होता है, क्या कहते हैं इसको, प्लास्टिक, इसका यूज़ हम लोग क्या करते हैं, जैसे कुकर वगैरह के हत्थे बनाने के लिए करते हैं, बहुत मजबूत होता है, वो जल्दी सड़ता गलता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का होता है सेट वन कंप्लीट। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो सबसे पहले आप इसको लाइक करेंगे, दूसरी बात कि सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर जितने सारे set one, set two, set three जितने मॉडल सेट आएंगे सबका डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगा। उसके बाद क्या करेंगे, ये आगे क्या करेंगे देखने की कोशिश करेंगे। एक चीज़ और सबसे बड़ी बात आपसे हम बोलना चाहते हैं कि वैसे बच्चे जो अभी हम पढ़ाएं, इसका एक छोटा सा, इसका क्या करेंगे, पीडीएफ बना करके आपको भेज देंगे। अगर आपको चाहिए कि इसका पीडीएफ, आंसर शीट का पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे पर्सनल नंबर आप लिख लेंगे seven three five two five three seven six nine seven, इस पर आप मैसेज करेंगे, ठीक है, आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। सिर्फ इसका ही नहीं, अगर कोई भी चैप्टर आपको केमिस्ट्री में अगर आपको कहीं पे भी कोई भी डाउट हो, कहीं प्रॉब्लम हो, अगर समझ में नहीं आया हो, अगर आप वीडियो पूरा डिटेल वीडियो चाहते हैं कोई भी चैप्टर का, तो इस नंबर पर आप मैसेज करेंगे, उसका डिटेल वीडियो का लिंक आपको सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, बट ध्यान रखेंगे, आप शेयर करिए, कम से कम दो चार स्टूडेंट को इसको शेयर किए ताकि सबको प्रॉफिट हो जाए। आज हम लोग इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, क्योंकि आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखना, आपका एग्जाम बहुत नज़दीक है और एग्जाम में किस टाइप का क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, क्या होगा, पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगा, इसलिए सभी बच्चे जरूर इसको सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you, thank you very much, ठीक है।